फ्रेंड्स देखिए आपके सामने इलेक्ट्रॉनिक इलेक्ट्रॉनिक बसेस को जो कंपनी मैन्युफैक्चर करती है उस कंपनी का इन डेप्थ एनालिसिस करेंगे और कंपनी का नाम है ओलेक्ट्रा ग्रीन टेक। आपकी नज़र में ये कंपनी होनी चाहिए। बात करेंगे कंपनी के बिजनेस के बारे में। Company is primarily engage in the manufacturing of composite polymer insulators and electrical buses. Its registered office is in Hyderabad. ठीक है, इसके साथ साथ मार्केट कैप की बात करेंगे, 12,813 करोड़ का मार्केट कैप एक छोटा सा मार्केट कैप है। इसी वजह से जब भी इस कंपनी से रिलेटेड कोई भी पॉजिटिव न्यूज़ निकल करके आती है उस शेयर के अंदर 15-20 परसेंट का you know return एक ही दिन में आ जाता है। करंट प्राइस की बात करेंगे पंद्रह है, हाई की बात करेंगे 2222 का है, लो की बात करेंगे हज़ार रुपये का है। अगर मैं लो और हाई को कवर करके चलूँ तो आप ये मान के चलना पिछले एक साल में करीब करीब इस कंपनी ने अभी करंट में बात करेंगे तो 50 परसेंट का रिटर्न डिलीवर करके दिया है। 2222 से कंपनी टूट गई। स्टॉक का पी की बात करेंगे तो बहुत ज़्यादा स्टॉक का पी यानी कि 155 का है। जब भी शेयर मार्केट के अंदर गिरावट देखने को मिलेगी तो ये शेयर बहुत तेज़ी से नीचे नीचे टूटेगा और जैसे ही शेयर मार्केट वापस से ऊपर आएगा तो शेयर आगे चलते हुए देखने को मिलेगा। डिविडेंड यील्ड की बात करेंगे पॉइंट जीरो थ्री परसेंट का है। Return on capital employ, return on equity थोड़ा सा खराब है। फेस वैल्यू की बात करेंगे तो चार रुपये का है, यानी कि आपको चार तरीके से ये शेयर टूटते हुए देखने को मिल सकता है। Tata Motors, Ashok Leyland, Tata Motors DVR, Olectra Green Tech, Tata Motors और टाटा मोटर्स डीवीआर का फिलहाल मर्जर मर्जर होते हुए आगे आपको देखने को मिलेगा। Olectra Green Tech, Force Motors, S M L Isuzu, आपने इसके ट्रक देखे होंगे S M L Isuzu के, या बहुत सारे जिनके पेरेंट्स बच्चे कॉलेज वगैरह जाते हैं तो जो बसेस हैं वो भी आप मैक्सिमम पाएंगे कि एस एम एल आईसुजू की ही बसें बहुत सारी कंपनीज चलाती हैं। हमारे कानपुर शहर में तो बहुत सारे बसेस चलाते हैं, बहुत सारे प्राइवेट स्कूल्स भी इनको हायर करके रखे हुए हैं और buses S M L Isuzu की हैं। नेक्स्ट टाइम आप इस चीज़ को देखना तो आप खुद पता लगा पाएंगे। जून क्वार्टर के रिजल्ट की बात करेंगे तो सेल 314 करोड़ का दर्ज हुआ यहाँ पर, तो सेल थोड़ा बढ़िया आया सेल। जून क्वार्टर के अंदर इन्होंने रिजल्ट भी शानदार पेश किए, पंद्रह के नेट, पंद्रह करोड़ के नेट प्रॉफिट से 24 करोड़ का नेट प्रॉफिट आया। ईपीएस के अंदर भी बढ़त देखने को मिली, 1.67 के ईपीएस से 2.92 का ईपीएस। उसके बावजूद भी शेयर नहीं भागा। सिंपल सी बात है मेरे भाई, शेयर पास्ट में बहुत ज़्यादा तेज़ी से रिटर्न दे चुका है, इस वजह से ये शेयर एक तरीके से आप पाएंगे चार जून के पहले जो कंपनियां भाग रही थी उसके बाद वो कंपनियां भागना बंद हो गई, जैसे कि एरेडा हो गया, बीईएल हो गया, यानी कि डिफेंस स्टॉक्स हो गए, ठीक है। तो ये सारी कंपनियां नहीं चल रही हैं। Stock market all time high high पर है, फिर भी आपका पोर्टफोलियो निगेटिव में होगा। हो सकता है किसी दिन आप शेयर मार्केट पॉजिटिव देखें, म्यूचुअल फंड का पोर्टफोलियो आपका गिरा हुआ नजर आए। वो सिंपल सी बात है कि इस समय केवल इंडेक्स ऊपर जा रहा है, पर्टिकुलर शेयर से रिलेटेड अभी कोई यहाँ पर न्यूज़ नहीं आ रही। न्यूज़ इस वजह से नहीं आ रही क्योंकि अमेरिका के अंदर जब इंटरेस्ट रेट का कट डाउन आगे चल के देखने को मिलेगा या अमेरिका की जब गवर्नमेंट स्टेबल हो जाएगी, अभी उनके इलेक्शन भी हैं, इसके बाद जब फॉरेनर्स अब खरीदने के लिए आएंगे तभी आप मान के चलना किसी पर्टिकुलर स्टॉक्स के अंदर आपको बढ़त देखने को मिलेगी। तब तक के लिए मार्केट इसी तरीके से रोलर कोस्टर की तरह राइड करेगा। अगर मैं इसके बोरोइंग्स की बात करूं, क्योंकि कंपनी के सबसे तगड़ा you know investor को डर लगना चाहिए कंपनी के कर्जे से हो, तो कर्जा की बात करेंगे तो कुछ खास इनके पास है नहीं, लॉन्ग टर्म बोरोइंग्स के नाम पे केवल नौ करोड़ का है। शॉर्ट टर्म बोरोइंग्स के नाम पे केवल एक छोटा सा कर्जा है 112 करोड़ का, that's all. और ऑपरेटिंग एक्टिविटी से कंपनी निकाल रही है, यानी कि जो भी कंपनी बिजनेस कर रही है इलेक्ट्रॉनिक बसेस को बनाने में, तो वहाँ से इनको प्रॉफिट जनरेट हो रहा है। ऑपरेटिंग एक्टिविटी 143 करोड़ का है। डेटर डेज की बात करेंगे तो एक सौ बासठ दिन का है, ये भी ठीक होते हुए देखने को मिल रहा है। प्रमोटर की होल्डिंग की बात करेंगे तो 50 परसेंट प्रमोटर अपने पास रखे हुए हैं। एफ I S की बात करेंगे तो साढ़े सात परसेंट एफ I S अपने पास रखे हुए हैं। डी I S की बात करेंगे पॉइंट वन नाइन परसेंट। सबसे ज़्यादा पब्लिक ने स्टेक को ऑन करके रखा हुआ है फोर्टी टू परसेंट, और पब्लिक में कुछ बड़े नाम भी यहाँ पर आपको देखने को मिलेंगे, तो जैसे उज्जवल कुमार, ठीक है, सिद्धार्थ अय्यर। अभी फ़िलहाल इनका जून क्वार्टर का हमारे पास डेटा नहीं है कि कौन-कौन से बड़े इन्वेस्टर हैं। रिटेलर की बात करेंगे तो नंबर ऑफ शेयर होल्डर्स कितने हैं, चार लाख तिरासी हज़ार एक सौ बासठ। बहुत सारी कंपनीज के इस समय बाईबैक भी आ रहे हैं, तो आपकी नज़र वहाँ पर भी होनी चाहिए। तो ओलेक्ट्रा ग्रीन टेक की बात करेंगे तो फंडामेंटल्स के अगर तौर पर देखें तो पीई वैल्यूएशन काफ़ी कंपनी के महंगे हो चुके हैं। कंपनी वैल्यूएशन वाइज हो सकता है कुछ समय के लिए ये रिजल्ट कंपनी अपने इन्वेस्टर्स को शानदार you know price wise deliver करके ना दे पाए, पर लॉन्ग टर्म में चूँकि इलेक्ट्रॉनिक की अभी ग्रोथ स्टोरी रहने वाली है, गवर्नमेंट का भी फोकस है, पीएलआई स्कीम का भी सहारा रहेगा कि कंपनी को और भी आगे चलते हुए बूस्ट देखने को मिले, मिलेगा। पर लॉन्ग टर्म में जर्नी थोड़ी सी इलेक्ट्रिक व्हीकल से रिलेटेड अभी भी थोड़ी सी एक सोचने और समझने वाली बात है। तो जो नए इन्वेस्टर हैं उन्हें थोड़ा सा सोच समझ के, या इंटरेस्ट आ ही गया है तो थोड़ा सा you know कि एक बार गिर जाने दो, करेक्शन आ जाने दो, उसके बाद एंट्री लेने की चेष्टा करें। और जो ऑलरेडी इन्वेस्टेड इन्वेस्टर हैं तो शेयर गिर रहा है, लॉस में तो ना बेचें, एटलीस्ट इसका शेयर प्राइस ऊपर चलते हुए देखने को मिलेगा। कब जाएगा don't know, कुछ कह नहीं सकते, पर हाँ कंपनी का रिजल्ट अगर शानदार आएंगे, जो कि जून क्वार्टर के रिजल्ट शानदार थे ही। और देखते हैं मार्केट, बाकी तो पूरा मार्केट ही अभी ऐसा चल रहा है कि कोई भी शेयर कुछ खास परफॉर्मेंस दे रही रहे बना के, तो वैसे ही इस कंपनी का भी परफॉर्मेंस चल रहा है। फिर भी देखते हैं, फिर से मैं वीडियो लेकर के आऊँगा नेक्स्ट क्वार्टर में, जो कि सितंबर रहेगा। चैनल को मेरे मित्र सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा। हर हर महादेव, अयप्पा शरणम, हरि शरणम। बहुत बहुत धन्यवाद।